आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमको क्या दे रखा है? द मेजर रीजन बताना है किसका? कि phenol जो होता है वो बेस्ट Bronsted एसिड होता है then cyclohexanol. ऐसा क्यों होता है? तो सबसे पहले हम बना लेते हैं अपना स्ट्रक्चर। पहली बात हो रही है phenol की, जिसका स्ट्रक्चर है ये। दूसरी बात हो रही है cyclohexanol की, मतलब कि दूसरी बात हो रही है इसकी। तो इसके अंदर जैसे क्या होता है, इसके अंदर हम एसिड की बात करना है। एसिड वो होगा स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एसिड वो होगा जो अपना एच आयन देने के बाद में अपनी स्टेबल फॉर्म में क्या करे, एग्जिस्ट करे। एच आयन देने के बाद में स्टेबल फॉर्म में क्या करे, एग्जिस्ट। अगर ये अपना एच आयन देता है तो इधर बनेगा एनायन, इधर अगर ये अपना एच आयन देता है तो इधर बनेगा एनायन। और अब ये जो एनायन है, ये एनायन कहलाता है फिनॉक्साइड आयन। क्या कहलाता है? फिनॉक्साइड आयन। और ये जो फिनॉक्साइड आयन होता है ये क्या होता है, स्टेबल होता है। किस वजह से? क्योंकि इसका यहाँ पर क्या हो जाता है, रेजोनेंस हो जाता है। इस रेजोनेंस की वजह से ये फिनॉक्साइड आयन क्या होता है, मोर स्टेबल होता है, जो इस रिंग को क्या कर देता है, मोर एक्टिवेट कर देता है। और वो एक्टिवेट किसकी वजह से करता है, क्योंकि ये जो एनायन बनता है, ये जो एनायन बनता है ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है। कौन सा ग्रुप होता है? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, जिसकी वजह से रिंग और मोस्टली एक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, रिंग क्या हो जाता है, एक्टिवेट, और ये क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। ठीक है, तो अब हम देखते हैं हमारी कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहला, it is a better proton donor, तो ये गलत। इसका करेक्ट रीजन क्या है, क्योंकि ये क्या है, फिनॉक्साइड बनाता है और इसका क्या होता है, रेजोनेंस। नेक्स्ट है the cyclohexyl group is an electron donating group by induction which destabilizes the anion formed in the reaction by resonance, तो ये भी हो गया हमारा गलत। इसके बाद है नेक्स्ट है phenol is able to stabilize the anion formed in the reaction, तो ये क्या है हमारा करेक्ट, क्योंकि यहाँ पर ये जो एनायन होगा उसकी वजह से जो हमारे phenol होता है क्या होता है, स्टेबल होता है। नेक्स्ट हमको क्या दे रखा है, the phenyl group is an electron withdrawing group. क्या है, फिनाइल ग्रुप जो है वो क्या है, एक इलेक्ट्रॉन विथड्रोइंग ग्रुप है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींचता है, which stabilizes the anion formed in the reaction, और ये स्टेटमेंट भी क्या है, करेक्ट। तो इन दोनों में से जो मोस्ट स्टेबल, मतलब कि जो रीजन को अच्छे से एक्सप्लेन कर रही है वो है डी, क्योंकि यहाँ पर ये जो एनायन है, ये जो phenyl electron withdrawing group electron density को अपनी तरफ खींचेगा, माइनस आई ये अपनी तरफ लगाएगा और क्या बनाएगा, एनायन को ज़्यादा स्टेबल। तो इसलिए मोस्ट जो करेक्ट जो स्टेटमेंट हुई वो कौन सी हो गई, डी, क्योंकि ये रीजन क्या दे रहा है, एकदम करेक्ट। ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।